marinated millet देखने में जितना टेम्पटिंग लग रहा है, खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी है। यह एक gluten free, fibre rich, healthy recipe है जो आपके वेट लॉस में हेल्प करेगा। और जब आपको पता चलेगा कि यह बच्चे बड़े सभी के लिए हेल्दी है और सभी को पसंद भी आने वाला है, तो आप इसे तुरंत ही बना लेंगे। चलिए बना लेते हैं इस हेल्दी सी रेसिपी को।
अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएँ जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
इसे बनाने के लिए मैंने एक मीडियम साइज़ का सॉसपैन ले लिया है। इसमें मिलेट को सेक लेना है। मैंने आधा कप samak, समा जो भी आप कहते हैं उसका यूज़ कर लिया है। आप इस रेसिपी को फॉक्सटेल मिलेट के साथ भी बना सकते हैं। इसे मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए सेक लेना है। इसे सेकने में करीब तीन से चार मिनट लग जाएँगे। यहाँ हमें इसे ड्राई रोस्ट ही करना है। लीजिए, ये सिक भी गया है। इसमें से खुशबू आने लगी है। इसका कलर भी चेंज होने लगा है। इसे इतना ही सेक लेना है। ज़्यादा सिक जाने से इसका टेस्ट चेंज हो जाएगा। अब इसमें पानी डाल देंगे। डेढ़ कप पानी का यूज़ कर लेना है। एक कप और आधा कप जितना हमने मिलेट लिया है उससे तिगुना पानी यूज़ कर लेना है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे और इसमें बॉईल आने देंगे। लीजिए, बॉईल भी आ गई है। अब गैस की फ्लेम को लो पर कर देना है और ढककर आठ से दस मिनट के लिए पकने देना है, जब तक कि यह पूरी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। यदि आप फॉक्सटेल मिलेट का यूज़ कर रहे हैं तब भी आपको इतना ही पानी यूज़ करना है। मिलेट परफेक्टली बॉईल होकर तैयार हो जाएँगे। जब तक मिलेट बॉईल होते हैं हम इसका मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं। एक छोटे बोल में तीन बड़े चम्मच नींबू का रस ले लेंगे, थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे और दो बड़े चम्मच क्रश किया हुआ pudina के पत्ते ऐड कर देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। आप चाहें तो पासले का यूज़ कर लें, लेकिन मैंने इसे इंडियन फ्लेवर का बनाया है, इसीलिए pudina का यूज़ किया है। मिलेट भी सॉफ्ट हो गए हैं और ठंडे भी हो गए हैं। इसमें दो बड़े चम्मच Olive oil के डाल देंगे और मिक्स कर देंगे। इससे मिलेट में जो लम्स आ गए हैं वो भी निकल जाएँगे। अब इसका सलाद बना लेते हैं। बॉइल्ड मिलेट को एक बड़े मिक्सिंग बोल में निकाल लेना है। हमने जो मैरिनेशन तैयार किया है उसे भी इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा नमक डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, जिससे मैरिनेशन मिलेट्स के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। इस स्टेज पर इसे तैयार करके भी रख सकते हैं, लेकिन इसके बाद की जो स्टेप है उसे सर्विंग के समय ही करना है। पहले इसे सर्व करने के लिए कुछ kheera tamatar काट कर रख लेंगे। मैंने खीरे को स्लाइसेस में काट लिया है और tamatar को भी बीच से काट कर इसकी टिप को अलग कर देंगे और इसके भी हम पतले पतले स्लाइसेस बना लेंगे। आप अपनी पसंद के कोई भी साइज़ या शेप में काट लें। एक छोटी प्याज के भी पतले लंबे स्लाइसेस बना लेने हैं। प्लेटिंग आप अपने तरीके से कर लें। मैंने खीरे की स्लाइसेस को एक प्लेट में चारों तरफ लगा लिया है।
एक लाइन टमाटर के स्लाइसेस की भी लगा लेंगे और उसके बाद प्याज की लाइन लगा लेंगे। अब जो स्टेप हमें करनी है उसे सर्विंग से तुरंत पहले ही करना है। अब सर्विंग के समय Millet बोल में कुछ कटे हुए टमाटर और Spring अनियन डालकर मिक्स कर देना है। टमाटर डाल देने से सलाद में कलर आता है, साथ ही टेंगीनेस भी आती है। इस सलाद को थोड़ी देर के लिए रख देने से सलाद में कुछ जूसेस रिलीज हो जाते हैं, जिससे इसका टेस्ट चेंज हो जाता है। इसीलिए ध्यान रखेंगे कि टमाटर को सर्विंग से तुरंत पहले ही मिक्स करना है। अब सलाद को तुरंत ही सर्व कर लेंगे। लग रहा है ना टेम्पटिंग? ये बहुत ही सिंपल, हेल्दी और घर में सभी को पसंद आने वाली है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। जल्दी ही मिलते हैं कुछ और नई टेम्पटिंग रेसिपीज़ के साथ।